देखिए इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, lok sabha chunav से पहले chirag paswan और उनके चाचा केंद्रीय मंत्री pasupati paras के बीच में hajipur lok sabha सीट को लेकर सियासी जंग छिड़ गया है। देखिए, चाचा और भतीजे के बीच में hajipur lok sabha सीट आ गया है। चाचा कह रहे हैं वहां से चुनाव हम लड़ेंगे और भतीजा कह रहे हैं कि वहां से चुनाव हम लड़ेंगे, यानी कि chirag paswan कह रहे हैं hajipur lok sabha सीट हमारे पिता दिवंगत रामविलास पासवान जी की कर्म भूमि रही है और एक बेटा होने के दायित्व से hajipur lok sabha सीट से चुनाव हम लड़ेंगे और हमारी पार्टी लोजपा रामविलास लड़ेगी। और एक तरफ चाचा केंद्रीय मंत्री pasupati paras कह रहे हैं कि भाई का सीट था और वह हमको उत्तराधिकारी बनाए हैं और हाजीपुर से तो चुनाव हम ही लड़ेंगे। अब देखिए, lok sabha chunav में ज़्यादा वक्त नहीं है और चाचा और भतीजा दोनों एनडीए के ही घटक दल हैं। अब एनडीए किसी एक को ही टिकट देगी, यानी कि जो शीर्ष है यानी कि भाजपा, बीजेपी तो किसी एक को ही वहां से टिकट देगी, चाहे chirag paswan के पार्टी को हो या फिर pasupati paras के पार्टी को। लेकिन आपस में सियासी जंग छिड़ गया है। आज chirag paswan के चाचा केंद्रीय मंत्री pasupati paras कह रहे हैं कि hajipur lok sabha सीट से हम चुनाव लड़ेंगे क्योंकि वहां से वर्तमान में सांसद हम हैं। और chirag paswan लगातार hajipur lok sabha सीट पर दावा ठोक रहे हैं और हजारों की संख्या में chirag paswan के रैली में लोग भी पहुंचे हुए थे। हालांकि हाजीपुर के जनता से भी अगर पूछा जा रहा है तो ज़्यादातर लोग chirag paswan को ही सपोर्ट कर रहे हैं। और hajipur lok sabha सीट रामविलास पासवान जी की कर्म भूमि रही है और हाजीपुर को माँ जैसा स्वर्गीय रामविलास पासवान जी मानते थे और उनकी कर्म भूमि रही है, वहीं से उनकी पहचान मिली है। और आपको बताएं, chirag paswan बेटा होने के दायित्व से उस सीट पर लड़ना चाह रहे हैं, लेकिन चाचा pasupati paras जो वर्तमान में सांसद हैं वह कह रहे हैं कि वहां से चुनाव हम लड़ेंगे, किसी भी कीमत में chirag paswan को वहां से चुनाव नहीं लड़ने देंगे। हम ऊपर बात करेंगे, यानी कि बीजेपी के बड़े नेताओं से जो दिल्ली में बैठे हुए हैं और एनडीए के ही दोनों दल हैं। जाहिर सी बात है hajipur lok sabha सीट इस बार बिहार के 40 लोकसभा सीट में हॉट सीट बना हुआ है। सबकी निगाहें हाजीपुर के सीट पर है, hajipur lok sabha सीट पर है। हालांकि किसको टिकट मिलता है यह भी दिलचस्प होगा। chirag paswan को या फिर pasupati paras को, और उसके बाद वहां से जीत कौन हासिल करता है, हाजीपुर किसके झोली में जाएगा, यह भी तय करता है। लेकिन एक बार फिर से chirag paswan और उनके चाचा केंद्रीय मंत्री pasupati paras के बीच में hajipur lok sabha seat को लेकर जंग छिड़ गया है। एक इंटरव्यू में pasupati paras कह रहे हैं कि chirag paswan एनडीए का हिस्सा ही नहीं है, वो तो 2020 में बीजेपी के खिलाफ कैंडिडेट उतारे थे, वह एनडीए का हिस्सा कहां से रह गए। देखिए, चाचा और भतीजे में शुरू से ही आप देख रहे होंगे कि मन नहीं मिल रहा है। हमेशा chirag paswan के चाचा यानी कि pasupati paras chirag paswan पर हमलावर दिखते हैं। उन्होंने तो कई बार कहा है कि hajipur lok sabha seat से जब तक राजनीति में हम जिंदा हैं हाजीपुर से ही हम चुनाव लड़ेंगे और हाजीपुर के लोगों का सेवा करेंगे। लेकिन chirag paswan भी ठान लिए हैं कि हाजीपुर से तो चुनाव हम ही लड़ेंगे। देखिए, chirag paswan समझौता नहीं करने वाले हैं। एनडीए में nitish kumar की वापसी हुई है और chirag paswan इसी बात पर एनडीए में है। nitish kumar को अगर बर्दाश्त कर रहे हैं chirag paswan तो सिर्फ hajipur lok sabha seat के लिए। उनका बात ऊपर हो चुका होगा कि हमें hajipur lok sabha seat चाहिए, तभी एनडीए का हिस्सा है। और कई तरह के शर्त chirag paswan रखे होंगे। लेकिन फिलहाल हम बात कर रहे हैं hajipur lok sabha seat chirag paswan और उनके चाचा के बीच में जो जंग छिड़ा हुआ है, सियासी जंग hajipur lok sabha seat को लेकर, चुनाव से पहले ही हाजीपुर हॉट सीट बन गया है। किसके खाते में यह सीट जाएगा, chirag paswan के या फिर उनके चाचा pasupati paras के? लगातार एक एक अपडेट हम आपको दे रहे हैं। Bihar Ek Soch पर बने रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।